आज की लाइव क्लास में स्वागत है। और आज की क्लास में हम नाइन्थ क्लास मैथमेटिक्स शुरू करने जा रहे हैं। और नाइन्थ क्लास मैथमेटिक्स स्टडी करने के लिए हम N C E R T की बुक यूज़ करेंगे। ये बुक जो है हमारी गवर्नमेंट बुक है, जो कि पंजाब, हरियाणा, हिमाचल, यू पी, बिहार, झारखंड वगैरह सभी स्टेट्स में और सी बी एस ई में यही बुक लगती है। और अगर किसी स्टूडेंट के स्कूल में अगर कोई प्राइवेट बुक भी लगती है ना, तो भी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितनी भी प्राइवेट बुक्स है वो ncert पर ही आधारित होती है। अगर हम एक बार ncert के कंसेप्ट जो है अच्छी तरह से कर लेते हैं, इसकी एक्सरसाइज को अच्छे से पढ़ लेते हैं, तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी। आप कोई भी बुक के क्वेश्चन जो है क्रैक कर सकते हैं। तो अब देखिए, मैं ज़्यादा बातों में समय न लगाते हुए सीधा अपने टॉपिक पे आता हूँ। तो <clears throat> topic में देखिए, सबसे पहले नंबर सिस्टम या संख्या पद्धति में हम कुछ एक डेफिनेशन पढ़ेंगे, कुछ परिभाषाएं पढ़ेंगे। और पढ़ाने का मीडियम जैसे आपको पता ही है कि मैं Hindi और इंग्लिश दोनों मीडियम में एक साथ पढ़ाता हूँ, ठीक है। और किसी भी मीडियम के स्टूडेंट्स को आप दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है, क्योंकि सम का समझने का तरीका तो सेम है, ठीक है, थोड़ी सी वोकेबुलरी अलग है। इसका Hindi मीडियम के स्टूडेंट्स को एडवांटेज ये होगा, फ़ायदा ये होगा कि वो इंग्लिश के शब्द भी साथ में सीख जाएंगे, क्योंकि इन फ्यूचर आपको मैथमेटिक्स पढ़ना ही इंग्लिश मीडियम में है, ठीक है। और दूसरा, इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स को तो दिक्कत आनी नहीं है। और दोनों ही मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए मैंने पीडीएफ जो है नोट्स तैयार कर दिए हैं, और ये लाइव स्ट्रीम ख़त्म होने के बाद इसी के डिस्क्रिप्शन में आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। अभी लिंक नहीं है, लेकिन लाइव स्ट्रीम ख़त्म होने के बाद आपको लिंक मिल जाएंगे, लगभग पंद्रह बीस मिनट बाद में आपने चेक करना है, ठीक है। तो अब देखिए, हम शुरुआत करते हैं नंबर सिस्टम्स टॉपिक में, संख्या पद्धति टॉपिक में। सबसे पहले मैं कुछ संख्याओं के प्रकार बताता हूँ, कुछ टाइप्स ऑफ नंबर्स बताता हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं नेचुरल नंबर्स की। कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट जो है वो डालते रहें, और मेरा नज़र आपके कमेंट्स पर भी है। तो सबसे पहले देखिए कि नंबर सिस्टम, नेचुरल नंबर या प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं। तो देखिए, स्कूल में आने के बाद हमने जैसे नर्सरी क्लास में जब हमने एडमिशन लिया था ना, उस टाइम जो हमने संख्याएं सीखी थी वो क्या है, प्राकृतिक संख्याएं हैं। यानी शुरुआत कहाँ से की थी हमने, वन से की थी। One two three four five, ये सभी क्या हैं, ये प्राकृतिक संख्याएं हैं, नेचुरल नंबर हैं, ठीक है। और नेचुरल नंबर्स को हम एन से डिनोट करते हैं, कैपिटल एन से, एन फॉर नेचर, ठीक है। उसके बाद देखिए दूसरे नंबर पे आता है होल नंबर्स या पूर्ण संख्याएं। अब देखिए कि अगर हम नेचुरल नंबर्स के कलेक्शन में, नेचुरल नंबर के संग्रह में जीरो और मिला दें, ठीक है, तो हमें ये जो संख्याओं का समूह मिलेगा, ये संख्याओं का संग्रह, ये कलेक्शन जो मिलेगा वो क्या है, होल नंबर है, पूर्ण संख्याएं हैं। ठीक है, और अब देखिए कि होल नंबर्स के बाद आता है integers, zero, one, two, three, four, five and so on. ये देखिए आगे डॉट डॉट लगाने का मतलब ये है कि ये आगे तक इन्फिनिटी तक चलती रहेगी। अब होल नंबर्स के कलेक्शन में अगर हम नेचुरल नंबर का नेगेटिव मिला देते हैं, यानी नेचुरल नंबर वन है, वन का negative minus one, minus two, minus three, इस तरह से अगर ये नंबर्स हम और ऐड कर देते हैं तो ये जो हमें प्राप्त हुआ ना, ये क्या है, इंटीजर्स हैं। ठीक, अब देखिए यहाँ पर मैं इतने में एक चीज़ आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। इंटीजर को हम जेड शब्द से डिनोट करते हैं। जेड जो, अब देखिए आपको कहोगे सर नेचुरल का एन समझ में आता है, होल नंबर का डब्ल्यू समझ में आता है, लेकिन इंटीजर्स का जेड क्यों भाई? तो इसके लिए देखिए कि एक शब्द होता है हमारे पास, जर्मन भाषा का शब्द है Z A H L E N, जेलहीन, जेहलीन, सॉरी जेहलीन। जेहलीन का मतलब होता है गिनना, ठीक है, काउंटिंग करना कोई भी चीज़, ठीक। तो वहीं से जो है ये इसका जेड लिया गया है। ओके, तो अब देखिए मैं एक important डिस्कशन आपके साथ यहाँ पर कर रहा हूँ कि यहाँ देखिए कि जितने भी नेचुरल नंबर हैं वो सभी के सभी होल नंबर्स में प्रेजेंट हैं। तो अगर आपको ये कहा जाए कि क्या सभी नेचुरल नंबर होल नंबर हैं, तो हम जवाब देंगे यस। इसी तरह से जितने भी होल नंबर्स हैं वो सारे देखिए इंटीजर्स में प्रेजेंट हैं, ठीक। तो क्या सभी होल नंबर्स इंटीजर्स हैं? तो हमारा जवाब आएगा यस। ओके, तो अब देखिए कि अब वापस उल्टा पूछे तो भाई क्या होल नंबर्स क्या सभी के सभी होल नंबर्स नेचुरल नंबर हैं? तो हम देखिए इतने इतने देखते हैं कि ये होल नंबर्स तो नेचुरल है, लेकिन जीरो एक ऐसा होल नंबर है वो जो कि नेचुरल नहीं है, ठीक है। और इसी तरह से अगर हमें ये पूछा जाए क्या सभी होल नंबर्स नेचुरल नंबर है, तो हमारा जवाब होगा नहीं भाई, जीरो एक ऐसा होल नंबर है जो नेचुरल नंबर नहीं है, ठीक है। और मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो ना तो इसको लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे लाइव क्लास का लिंक आप तक पहुंचे, और घंटी का बटन भी ज़रूर दबा लें, ठीक है। अब आगे बात करते हैं हम इंटीजर्स की। अब पूछता है कि क्या सभी इंटीजर्स होल नंबर हैं? अब देखिए इतने इंटीजर्स तो होल नंबर हैं, आगे वाले सारे सभी इंटीजर्स तो वो, ये इतने इंटीजर्स तो होल नंबर है, लेकिन जो नेगेटिव इंटीजर्स हैं वो होल नंबर नहीं है। तो यहाँ जवाब भी हमारा क्या होगा, नो होगा। ठीक, तो यहाँ पर इंटीजर्स के बारे में एक बात और बता देता हूँ कि यहाँ से आगे यानी वन से आगे ये इतने वाले जो इंटीजर्स हैं ना, ये पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, ये वाले नेगेटिव इंटीजर्स हैं, और ज़ीरो न तो नेगेटिव है न ही पॉजिटिव है। ठीक है, ये धनात्मक पूर्णांक है, ये ऋणात्मक पूर्णांक है, ज़ीरो न ही धनात्मक है और न ही ऋणात्मक है। तो अभी जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, हमने तीन टाइप की संख्याएं सीख ली है। ठीक है, और ये हम छोटी क्लासेस से ही पढ़ते आ रहे हैं, हमारे लिए कोई नई चीज़ नहीं है। और अब देखिए मैं आपको एक नई चीज़ बता रहा हूँ, that is rational number या परिमेय संख्याएं। कई बच्चे ऐसे होते हैं परिमेय का नाम सुनते ही डर जाते हैं, पता नहीं सर पता नहीं क्या बता देंगे। ऐसा कुछ नहीं बेटा, इसमें देखिए कि जब हम एक इंटीजर को दूसरे इंटीजर से भाग दे देते हैं ना, तो जो भी हमें कुछ प्राप्त होता है, एक नई संख्या तो प्राप्त होएगी, नेचुरल सी बात है। ठीक है, एक इंटीजर को दूसरे इंटीजर से भाग देंगे तो क्या है, आपको एक नई संख्या प्राप्त होगी, और वो नई संख्या क्या है, परिमेय संख्या ही तो है। अब इस चीज़ को हम गणित की भाषा में कैसे लिखेंगे, रेशनल नंबर की परिभाषा हम गणित की भाषा में या परिमेय संख्या को गणित में कैसे लिखते हैं कि एक ऐसा नंबर जो p by Q की फॉर्म में लिखा जाए, एक ऐसा नंबर जो p by Q की फॉर्म में लिखा जाए, p by Q के रूप में लिखा जाए, और p और q दोनों जहाँ पर क्या हो, इंटीजर्स हो, दोनों ही क्या हो, इंटीजर हो, दोनों ही पूर्णांक हो, और साथ में दूसरी कंडीशन क्या है कि q zero नहीं होना चाहिए। ठीक, तो यहाँ देखिए कि एक ऐसा नंबर, एक ऐसी संख्या जो p by Q के रूप में लिखी जा सके, जहाँ पर p और q दोनों ही क्या हो, इंटीजर्स हो, पूर्णांक हो, लेकिन q zero ना हो, ऐसी संख्या क्या कहलाती है, परिमेय संख्या कहलाती है या रेशनल नंबर कहलाती है। ठीक, समझ आ गया ना सभी को। अब एग्जाम्पल से समझा देता हूँ, बहुत क्लियर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। जैसे मान लिया मैंने लिखा टू बाई थ्री, अब देखो टू भी क्या है, इंटीजर, थ्री भी क्या है, इंटीजर, तो और नीचे देखो जीरो भी नहीं है, इसका मतलब टू बाई थ्री क्या है, एक रेशनल नंबर है, एक परिमेय संख्या है। इसी तरह से माइनस तीन बटे पाँच में कर देता हूँ, ये भी देखो पूर्णांक, यहाँ भी पूर्णांक, ठीक है, इंटीजर इंटीजर है दोनों तरफ, और नीचे देखो जीरो नहीं है। ठीक, इसका मतलब कि ये क्या है, रेशनल नंबर है, परिमेय संख्या है। ठीक है, अब आगे नेक्स्ट और देखिए कि अगर हम ये देखते हैं कि जितने भी इंटीजर्स हैं, जितने भी इंटीजर्स हैं ना, जैसे कोई भी इंटीजर उठा लेता हूँ, जैसे माइनस तीन उठा लिया मैंने, ठीक है, थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूँ, माइनस तीन उठा लिया मैंने, माइनस तीन को मैं क्या लिख सकता हूँ, माइनस तीन बटे एक लिख सकता हूँ ना। ठीक है, माइनस तीन को क्या लिख सकता हूँ, माइनस तीन बटे एक लिख सकता हूँ। ठीक है, तो ये भी देखिए पी बाई क्यू का रूप हो गया कि नहीं हो गया, हो गया ना। ऊपर भी इंटीजर है, नीचे भी इंटीजर है, दूसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई होगी कि नीचे जीरो भी नहीं है। ठीक, तो जितने भी पूर्णांक हैं उनके बटे में हम एक एक लगा सकते हैं, डिवाइड बाई वन लगा सकते हैं। ठीक, यानी जितने भी इंटीजर्स हैं, जितने भी पूर्णांक हैं, उनको हम पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं। ठीक है, तो अब आ, हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जितने भी इंटीजर्स हैं, जितने भी इंटीजर्स हैं वो क्या है, रेशनल नंबर है। जितने भी इंटीजर्स हैं वो रेशनल नंबर हैं। लेकिन क्या उल्टा सही है? क्या सभी रेशनल नंबर इंटीजर है? No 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 no, बिल्कुल नहीं है। अब ये देखो, ये रेशनल नंबर तो है, लेकिन क्या ये इंटीजर में प्रेजेंट है? नहीं, एब्सेंट है। एब्सेंट है तो इसका मतलब सभी रेशनल नंबर इंटीजर्स नहीं होते। ठीक, लेकिन सभी इंटीजर्स रेशनल नंबर होते हैं। ओके, तो अब एक चीज़ और देखिए आप यहाँ पर कि जैसे हम नेचुरल नंबर को एन से और होल नंबर को डब्लू से, इंटीजर्स यानी पूर्णांक को जेड से डिनोट करते हैं, रेशनल नंबर को हम क्यू से डिनोट करते हैं। किससे? क्यू से। ठीक, तो रेशनल जो शब्द है ना, इसका अर्थ होता है रेशियो या अनुपात। ठीक, क्योंकि हम एक इंटीजर को दूसरे से डिवाइड करके यानी उनका अनुपात ज्ञात करते हैं। ठीक है, और क्यू का मतलब क्यूसेंट होता है। ठीक है, तो यही ये दोनों शब्द जो आपस में रिलेटेड होते हैं, इसलिए हम रेशनल नंबर्स या परिमेय संख्या को कैपिटल क्यू से डिनोट करते हैं। ठीक, तो अब बची है आगे ये दो संख्याएं, irrational numbers and real numbers. ठीक, तो इरेशनल नंबर्स कौन से होते हैं कि इनके बारे में आज के लेक्चर में मैं बताऊंगा थोड़ा सा ही, बाकी कल के लेक्चर में इन दोनों के बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। इरेशनल नंबर्स वो होते हैं जो पी बाई क्यू की फॉर्म में नहीं लिखे जा सकते, जहाँ पी और क्यू दोनों ही इंटीजर्स हो, ठीक है, और क्यू जो है वो जीरो ना हो। ठीक, अब एक स्टूडेंट जो है भारतीय स्टेटस ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स की डिमांड कर रहे हैं, तो आपके वीडियो ज़रूर आएंगे, Hindi मीडियम के वीडियोज़ इसी वीक आ जाएंगे। तो अब आगे अपने कंटेंट पे ध्यान दें कि हम बात करें इरेशनल नंबर्स कौन से होते हैं या अपरिमेय संख्याएं कौन सी होती है, कि जो नंबर्स पी बाई क्यू की फॉर्म में ना लिखे जा सके। ठीक, तो ऐसे नंबर्स क्या होते हैं, इरेशनल नंबर्स होते हैं। फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल अब जितनी भी हमारे पास प्राइम नंबर्स है, अभाज्य संख्याएं होती है ना, जैसे दो, तीन, पाँच, सात, इनका स्क्वायर रूट, अभाज्य संख्याओं का स्क्वायर रूट यानी उनका वर्गमूल, ठीक है, ये सभी क्या है, इरेशनल नंबर के उदाहरण है। इसके अलावा आपने एक पाई का नाम सुना होगा, ठीक है, जिसके जिसका मान लगभग किसके बराबर होता है, पाई जो है वो नियरली इक्वल टू बाईस बटे सात होता है, एग्जैक्टली इक्वल टू बाईस बटे सात नहीं होता है, या pi is nearly equal to three point one four. ठीक, तो यहाँ पर ध्यान रखें कि बाईस बटे सात ले लो चाहे तीन पॉइंट एक चार ले लो, यानी थ्री पॉइंट वन फोर ले लो, ठीक है। तो ये नंबर दोनों ध्यान से देखें, इनको हमने पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख दिया है, ठीक है। तो ये तो है रेशनल, ये तो है परिमेय, ये भी क्या है परिमेय, और ये भी परिमेय, ये भी रेशनल है, ठीक है, ये भी रेशनल है और ये भी रेशनल है। लेकिन पाई जो है इसका एग्जैक्ट मान अगर हम देखें तो वो क्या है, इरेशनल नंबर है, ये याद रखना है, ठीक। पाई का एग्जैक्ट मान बाईस बटे सात के बराबर नहीं होता, बाईस बटे सात या तीन दशमलव एक चार हम क्षेत्रमिति का जो सम करते हैं, एरिया के जो सम करते हैं या वॉल्यूम के जो सम करते हैं, उनमें ये मान लगभग चल जाता है। लेकिन रियल मैथमेटिक्स की बात करें तो pi is irrational number, pi is irrational number, ठीक। अब देखिए इतना बेसिक करने के बाद हम इस एक्सरसाइज के सम करते हैं। अब हमारी ncert बुक का फर्स्ट एग्जांपल देखिए कि फर्स्ट एग्जांपल में आपको कुछ कथन दे रखे, कुछ एक स्टेटमेंट्स दे रखी है। तो इन स्टेटमेंट्स में आपको ये बताना है कि स्टेटमेंट्स ट्रू है या फॉल्स है, ठीक है, और अपना रीज़न भी देना है। अब आपने क्या करना है कि स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ना है, उस पर सही सही ढंग से सोचना है, ठीक है, और फिर सोच समझ के जवाब देना, सीधा नहीं फेंक देना है, ठीक है। अब यहाँ पर ये कहता है कि every whole number is a natural number. तो पहले हम होल नंबर लिख लेते हैं, पूर्ण संख्याएं लिख लेते हैं। कौन कौन से होते हैं, zero, one, two, three, four. ये सिर्फ हमें रफ में लिख के देखना है, ठीक है।
और every whole number is a natural number. Natural number कौन से? One two three four and so on. अब इस बात पे विचार करो, क्या every whole number natural number है? क्या ये सारे के सारे यहाँ प्रेजेंट हैं? ये Hindi में पढ़े तो प्रत्येक पूर्ण संख्या एक प्राकृत संख्या होती है। तो यहाँ देखिए ये पूर्ण संख्या है और ये प्राकृत संख्या। क्या प्रत्येक पूर्ण संख्या प्राकृत में है? नहीं है। देखो बाकी सारे हैं, वन है, टू है, थ्री है, फोर है और आगे जितने भी आएंगे सारे हैं, लेकिन जीरो जीरो यहाँ पर कहाँ है भाई? एब्सेंट है ना। तो जीरो एक ऐसा होल नंबर नेचुरल नहीं है, तो इसका मतलब स्टेटमेंट तो रॉन्ग होगी। ठीक है, तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट क्या होगी? फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर होगी फॉल्स। ठीक, Hindi में लिखो तो असत्य। ठीक, क्यों? Because zero is whole number but not a natural number. Zero is whole number but not a natural number. ठीक, तो एक बार वीडियो को एक लाइक ज़रूर करके दें, देखें, दिखाएं। और अगर हम इसको Hindi में लिखें तो हम लिखेंगे असत्य। ठीक, क्योंकि क्योंकि जीरो पूर्ण संख्या है लेकिन प्राकृत संख्या नहीं है। पूर्ण संख्या है लेकिन प्राकृत संख्या नहीं है। ठीक है, अब देखो ऐसे कोई भी क्वेश्चन हो जिसका जवाब फॉल्स या असत्य हो, उसमें जस्ट एक एग्जांपल दे दो बस, अपने एक्सप्लेन हो जाती है बात। ठीक है, अब यहाँ पर दूसरा देखो, every integer is a rational number. Every integer, हर एक इंटीजर यानी हर एक पूर्णांक जो है वो परिमेय है। ठीक, पूर्णांक कौन से हैं? पूर्णांक मैंने आपको ये बताया, ठीक है, ये वाले पूर्णांक बताए ना मैंने। और परिमेय यानी रेशनल क्या बताया मैंने, जो p by Q की फॉर्म में लिखा जाए, जहाँ p और q दोनों इंटीजर्स हो, q zero ना हो। इसका मतलब इनके डिवाइड बाय वन हम लगा सकते हैं, कोई रोकने वाला ही नहीं है, यानी सभी के सभी p by Q की फॉर्म में है। और नीचे देखो जीरो भी नहीं है, इसका मतलब सभी के सभी इंटीजर्स जो है वो रेशनल नंबर है। तो ये बात होगी भाई ट्रू। ठीक है, ये हो गया सत्य, सत्य वचन। ठीक है, अब इसका आपने क्या देना है, एक्सप्लेनेशन देना है। ठीक है, तो राजकुमार, अभिजीत मेरे साथ जुड़े हैं अभी, और इससे पहले जो है काफ़ी सारे स्टूडेंट we के चौहान और द ई के नाम से हैं, ये जुड़े हैं। आप सभी का स्वागत है। तो उम्मीद करता हूँ क्लास को एंजॉय कर रहे होंगे आप। तो अब देखिए कि यहाँ पर हमें इसका एक्सप्लेन करना है इसको। प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या है, प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या, ये तो हमने एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन भाई लिखेंगे क्या? लिखेंगे ये कि प्रत्येक पूर्णांक m m by एक के रूप में लिखा जा सकता है, ठीक है, जो p by Q का रूप है, जहाँ q zero नहीं है, ठीक है। ये बात बोल के बताइए ना, ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगी, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। अब हम बात करते हैं आगे तीसरे पार्ट की। Every rational number is integer. Oh, every rational number is integer. हाँ बात कर रहा है यार कि रेशनल नंबर मैं अपनी मर्जी से लिखूंगा भाई, माइनस थ्री बाई फाइव लिख दिया मैंने, ठीक है। Every rational number is integer, ये इंटीजर है। देखो भाई ढूंढो ढूंढो ढूंढो, यहाँ पर मिला नहीं मिला सर, नहीं मिला तो नहीं मिला तो नहीं मिला तो फॉल्स, ठीक है। मैंने परिमेय संख्या लिखी, परिमेय संख्या पूर्णांक में ढूंढी, ये वाली तो नहीं है, इस तरह की मैं कोई और लिख दूंगा तो भी वो नहीं मिलेगी आपको, ठीक है। तो बहुत सारे एग्जाम्पल है, बहुत सारे एग्जाम्पल ऐसे हैं जो परिमेय संख्या है लेकिन पूर्णांक नहीं है। कोई भी एक एग्जाम्पल दे दो बस, इसको आपने क्या लिखना है, असत्य, क्योंकि माइनस तीन बटे पाँच एक परिमेय संख्या है लेकिन पूर्णांक नहीं है। False because minus three by five is a rational number but not integer. Okay, next, अब आगे सेकंड एग्जांपल कि five find five rational number between one and two. अब देखिए कि जैसे हम एक नंबर लाइन ड्रा करते हैं ना, यहाँ पर देखिए मैं एक नंबर लाइन ड्रा कर रहा हूँ, ठीक। यहाँ पर मैंने लिखा ज़ीरो, यहाँ लिखा वन, यहाँ लिखा टू, यहाँ लिखा थ्री, यहाँ माइनस वन माइनस टू, ठीक, अंदाजे से मैंने ड्रा कर दी। अब ये है real number line, real number line, ठीक, वास्तविक संख्या रेखा।
वास्तविक संख्या रेखा। तो आप कहोगे सर ये वास्तविक संख्या क्या होती है, अभी तक आपने बताया तो है नहीं, वास्तव में नहीं बताया मैं, आपको कहाँ से पता लगेगा। तो अभी देखिए कि यहाँ पर मैंने आपको आ, पहले वाली स्लाइड में देखिए रेशनल नंबर बता दिए, इरेशनल बता दिए। अब जितने भी रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर होते हैं ना, वो सारे मिलकर के क्या बनाते हैं, वास्तविक संख्या बनाते हैं। बस इतना याद रख लो, बाकी इरेशनल नंबर और वास्तविक संख्या के बारे में अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हाँ वापस आ जाते हैं अपने सेकंड एग्जांपल पर। ncert बुक का सेकंड एग्जांपल हम यहाँ पर ले रहे हैं। तो आगे देखिए कि इस संख्या रेखा पर हर एक बिंदु किसी न किसी संख्या को प्रदर्शित करता है। जैसे ये बिंदु जीरो को प्रदर्शित कर रहा है, ये वन को प्रदर्शित कर रहा है, इसके बीच में भी अपरिमित रूप से अनेक अनगिनत बिंदु है। देसी भाषा में कहें तो अनगिनत और मैथमेटिक्स में कहें तो अपरिमित रूप से अनेक, ठीक है। इनफाइनाइट नंबर्स ऑफ पॉइंट्स यहाँ पर हम लगा सकते हैं और हर एक पॉइंट एक संख्या को, एक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका मतलब किन्हीं भी दो नंबर्स के बीच में कितने नंबर्स हैं, कितने रियल नंबर्स हैं, इनफाइनाइट रियल नंबर्स हैं, ठीक। तो अगर इनफाइनाइट रियल नंबर्स है, अनंत रूप अनंत है, अनगिनत नंबर है, तो इसका मतलब एक और दो के बीच में जो है अपरिमित रूप से अनेक वास्तविक संख्याएं हैं। जो वास्तविक संख्याएं अनेक हैं, वास्तविक संख्या में क्या होता है, परिमेय और अपरिमेय संख्याएं होती हैं। तो अपरिमित रूप से अनेक परिमेय संख्याएं और अपरिमित रूप से ही अनेक अपरिमेय संख्याएं होती हैं। ये बात याद रखना कि किन्हीं भी दो संख्याओं के बीच में अपरिमित रूप से अनेक यानी in infinite number of rational और infinite number of irrational numbers होते हैं, ठीक। शिवानी पूछ रहे हैं कि नोट्स का पीडीएफ कैसे मिलेगा। तो जैसे ही ये क्लास ख़त्म होगी ना, ये वीडियो पब्लिश हो जाएगा, ठीक। और फिर इसका डिस्क्रिप्शन देखना आप। और आप दूसरा काम भी कर सकते हो कि प्ले स्टोर पर जा कर के मेरी ऐप डाउनलोड कर लेना, Suresh Lecturer के नाम से ऐप है, ठीक। तो Suresh Lecturer ऐप आप डाउनलोड करोगे तो वहाँ पर भी आपको लिंक मिल जाएगा, लेकिन अभी लिंक अपडेट नहीं है, आपको कल तक ऐप पे वेट करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन आपको मिलेगा ज़रूर।
तो अभी आप इस सम को समझिए, कहता find five rational numbers between one and two. तो वन एंड टू के बीच में इनफाइनाइट रेशनल नंबर है, अनंत रेशनल नंबर है, लेकिन हमें बताने कितने, पांच ही बताने हैं। और वो बताने का एक आसान तरीका बताता हूँ आपको। जैसे आपने यहाँ पर लिखा वन और यहाँ पर लिखा टू, ठीक। अब पांच रेशनल नंबर, जैसे संख्या रेखा थोड़ी सी बड़ी बनाता हूँ, यहाँ वन और यहाँ टू, इसके बीच में चाहिए मेरे को पाँच, एक दो तीन चार पाँच। कितने रेशनल नंबर चाहिए? पाँच। तो मैंने पाँच बराबर निशान लगा लिया, ठीक। अब मुझे एक बात बताओ कि यहाँ पर है हमारे पास एक भाई साहब ये वाले, ठीक है, और अभी तो हंस रहे, इनको आ गया गुस्सा, ये लो जी भयंकर गुस्सा आ गया। और इन्होंने क्या किया, अपने रुमाल निकाला और इसको पाड़ना शुरू कर दिया और सीधा पाड़ा, एक दो तीन चार पाँच। रुमाल के कितने टुकड़े हो गए भाई? एक दो तीन चार पाँच छः। ये क्या हुआ? कट मारे अगले ने, पांच टुकड़े हो गए छः, क्योंकि लास्ट में तो दो बनेंगे ना। जैसे पहले ही कट मारा तो दो बन गया, नहीं एक एक्स्ट्रा बनेगा, सिंपल सी बात है। ठीक उसी तरह से यहाँ पर अगर हमने एक दो तीन चार पाँच कट मारे हैं तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः टुकड़े हो गए, ठीक। तो आपने क्या करना है कि एक को छः से मल्टीप्लाई छः से डिवाइड, इसी तरह से दो को भी छः से मल्टीप्लाई छः से डिवाइड, छः से गुणा छः से भाग। तो ये हो गया भाई छः बटे छः और ये हो गया छः दूनी बारह बटे छः। एक है छः बटे छः, एक बारह बटे छः। तो एक को हमने लिखा छः बटे छः और दो को हमने लिखा बारह बटे छः। तो सीधी सी बात है, बराबर दूरी पे निशान लगाए तो अगला निशान होगा सात बटे छः, ये होगा आठ बटे छः, ये वाला नौ बटे छः, ये दस बटे छः और ये वाला ग्यारह बटे छः। देखो कितनी आसानी से ढूंढ लाए हम। ये एक और दो के बीच की पांच अपरिमेय संख्याएं हैं। कौन कौन सी? सात बटे छः, आठ बटे छः, नौ बटे छः, दस बटे छः और ग्यारह बटे छः। अब ये देखो कि यहाँ पर ये दो पे कट हो रहे हैं ना, दो चौके आठ और दो तीन छः, तो इसको आप चार बटे तीन लिख सकते हो। तीन पे कट होता तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, जो कट होता है उनको काट देना, नाराज़ नहीं करना किसी को, ठीक है। सात बटे छः, चार बटे तीन, तीन बटे दो, पाँच बटे तीन और ग्यारह बटे छः, ठीक। ये एक और दो के बीच की पांच परिमेय संख्याएं हमें मिल गई। अब कई बच्चे आंसर मैच करेंगे, सर आपका आंसर तो मैच नहीं किया है, तो भाई इसका मतलब सम रॉन्ग है, ऐसा तो नहीं हो सकता भी Suresh Lecturer सम रॉन्ग करे। हम्म मे भी एक आधा हो सकता है, ठीक है, लेकिन ये नहीं है, ठीक है। तो आखिर फिर सम रॉन्ग नहीं है तो आंसर मैच क्यों नहीं हो रहा भाई, सोचने वाली बात है। आप बताओ, कमेंट करके बताओ। Yes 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 yes, जवाब सही आ गया आपका, क्योंकि एक और दो के बीच में इनफाइनाइट इनफाइनाइट नंबर्स हैं, ठीक है, इनफाइनाइट नंबर्स हैं, अनंत नंबर है। और चूज कितने करने हमने, पाँच। सर ने निकाल लिए ये वाले पाँच, हो सकता है बुक वाले ने निकाल दिया कोई और पाँच, तो आंसर कैसे मैच करेगा भाई। कहने का मतलब ये है कि अगर आपका ये आंसर मैच ना करे तो भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, इस क्वेश्चन बिल्कुल सही है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और लिखने का तरीका, एक और दो के बीच की पांच परिमेय संख्याएं, ठीक, एक और दो के बीच की, देखो एक लिख के दिखा देता हूँ। पहले तो आपने लिखना है कि एक बराबर छः, एक गुणा में छः बटे छः यानी छः बटे छः, और दो बराबर दो गुणा में छः बटे छः यानी बारह बटे छः। तो एक और दो के बीच की पांच परिमेय संख्याएं, ठीक है, rational numbers between one and two is equal to एक की जगह छः बटे छः और इसको बारह बटे छः के बीच की पांच परिमेय संख्या पूरा लिखना है, ठीक है। और जो किसके बराबर है, सात बटे छः, आठ बटे छः, नौ बटे छः, दस बटे छः, ठीक, और ग्यारह बटे छः, ठीक। और इसको कट करके छोटा और कर देना, बस इतना सा लिखना है। और यहाँ पर ज़्यादा करो तो क्योंकि और लिख देना, और इंग्लिश में लिखा तो एज this and बस, ठीक। अब देखिए हम ncert बुक की एक्सरसाइज वन पॉइंट वन के सभी क्वेश्चन करके ही उठेंगे आज, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ कि आप इंजॉय कर रहे होंगे। अगर आप इंजॉय कर रहे हो तो एक बार इसको एक आंसर साथ के साथ देना आपने, ठीक है।
कि यहाँ पर is zero a rational number, क्या जीरो जो है वो रेशनल नंबर है? ठीक, क्या हम इसे पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं? ठीक, यानी पूछा शून्य एक परिमेय संख्या है, क्या आप इसे पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं? ठीक, तो भाई शून्य क्या है, एक पूर्णांक है, और शून्य को हम शून्य बटे एक लिखें, जीरो को जीरो बाई वन लिखें तो कोई रोकने वाला नहीं है। अब ऊपर चेक करो जीरो पूर्णांक है, नीचे चेक करो ये भी पूर्णांक है, यानी ये भी इंटीजर ये भी इंटीजर, और नीचे वाला जीरो के बराबर भी नहीं है। तो रेशनल नंबर की पूरी की पूरी कंडीशन यहाँ पर होगी संतुष्ट, ये होगी सेटिस्फाई, यानी ये भी इंटीजर ये भी इंटीजर और नीचे जीरो ना हो। ठीक, इसका मतलब जीरो क्या है, जीरो एक रेशनल नंबर है। ठीक, देखो जीरो दोबारा समझो, जीरो को हमने क्या लिख दिया, जीरो बाई वन लिख दिया, तो ये पी बाई क्यू की फॉर्म होगी ना। ठीक, तो हम कहेंगे yes zero is a rational number, हाँ जीरो एक परिमेय संख्या है। ठीक, क्यों है भाई, क्योंकि जीरो बराबर जीरो बटे एक, ठीक है, जो कि पी बाई क्यू का रूप है, जहाँ पर पी बराबर जीरो और क्यू बराबर वन है। ठीक है, तो लिखने का तरीका आपको पीडीएफ में मिल ही जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। ठीक, तो हम नेक्स्ट पे चलते हैं। अब ये लो जी, अब ये क्वेश्चन आ गया बढ़िया वाला, और ये हम कर चुके हैं कि अब तीन और चार के बीच की छः परिमेय संख्याएं पूछ ली, छः पूछो, सात पूछो, दस पूछो, हमें तरीका तो आ ही गया कि जैसे तीन यहाँ लिखा चार, अब संख्याएं कितनी पूछी है भाई, छः, छः संख्याएं बीच में मार्क करेंगे टुकड़े हो जाएंगे सात, यानी छः में एक जोड़ दो सात हो गए, तो सात से गुणा सात से भाग, इसी तरह से चार को सात से गुणा सात से भाग, सेवन से गुणा सेवन से डिवाइड। ठीक, तो जो बच्चे समझ गए अपना कॉपी पेन उठाओ और मेरे से पहले लिख के दिखाओ भाई यहाँ पर। ठीक है, और जैसे अगर टाइपिंग ना हो रही हो तो कुछ मान लिया आपको वन बाई थ्री लिखना ना, तो वन बाई थ्री ऐसे नहीं लिखा जाएगा कमेंट में, ऐसे लिखो वन बाई थ्री। ठीक, मैं समझ जाऊंगा अभी बच्चे जवाब सही दे रहे हैं, वन बाई थ्री नहीं आएगा, मतलब ये लिखने का तरीका बता रहा हूँ आपको यहाँ पर चैट में। ठीक, तो अब आगे देखिए कि मैंने तीन और चार के बीच में, थ्री एंड फोर के बीच में छः परिमेय संख्याएं ढूंढनी है। छः ढूंढनी है तो छः से एक फालतू यानी सात से गुना और सात से डिवाइड करूँगा, सात ती इक्कीस बटे सात और यहाँ सात सौ के अट्ठाईस बटे सात। ठीक, यानी ये है हमारी नंबर लाइन। ठीक, और यहाँ पर इस नंबर लाइन में थ्री और यहाँ पर है फोर, तो मैंने कट लगाने हैं इसमें छः, तो एक दो तीन चार पाँच छः। ठीक, तो तीन को मैंने लिखा ट्वेंटी वन बाई सेवन और फोर को लिखा ट्वेंटी एट बाई सेवन। अब भाई ये क्या हो गया, ये हो गया twenty two by seven, twenty three by seven, twenty four by seven, twenty five by seven, twenty six by seven और ट्वेंटी ये ट्वेंटी सेवन बाई सेवन हो गया ना। एक दो तीन चार पाँच छः, यही ढूंढनी थी। तो हम लिखेंगे थ्री और फोर के बीच की छः परिमेय संख्या। ठीक, कौन कौन सी होगी भाई, twenty two by seven, twenty three by seven, twenty four by seven, twenty five by seven, twenty six by seven and twenty seven by seven. Okay, तो आगे देखिए, यह अभिजीत सिंह का बिल्कुल सही जवाब है। और ये एट्थ ए क्या लिख रहे हैं समझ नहीं आ रहा मुझे। ओके, अखिलेश मंडल नाइन्थ के साइंस की बात कर रहे हैं, तो नाइन्थ साइंस के सभी वीडियोस मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं और सभी के सभी नोट्स भी आपको मेरे मोबाइल ऐप पर मिल जाएंगे। आप मोबाइल ऐप डाउनलोड करो और वहाँ से देखो। और अभिषेक डॉन पूछ रहे हैं सर ये क्लास रोज़ चलेगा? बिल्कुल भाई रोज़ चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप शाम को आठ बजे तैयार रहें, ठीक है। और अगर आप अपने दोस्तों को भी अपने साथ जोड़ोगे तो मुझे बहुत खुशी होगी, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं फटाफट।
अब देखिए similarly three by five and four by five, three by five and four by five, इसके बीच की पांच परिमेय संख्याएं ढूंढनी है। पांच ढूंढनी है तो पाँच से एक फालतू, छः से गुना, छः से भाग, ठीक है, छः से मल्टीप्लाई, छः से डिवाइड, तो छः तीन अट्ठारह और छः पाँच तीस, ठीक, छः चौक चौबीस और छः पाँच तीस। तो अब देखिए यहाँ अठारह बटे तीस और चौबीस बटे तीस के बीच में आपको मिलेगा उन्नीस बटे तीस, बीस बटे तीस, इक्कीस बटे तीस, बाईस बटे तीस और तेईस बटे तीस। होगी भाई पाँच, एक दो तीन चार पाँच। कई बार क्या होता है कि इस टाइप के जो सम होते हैं ना जिसमें डिवाइड बाय दे रखा होता है और हमें फाइंड आउट ज़्यादा करनी होती है, ठीक है, तो कई बार ऐसे एक फालतू से करते हैं ना, कुछ कई ऐसे सम होते हैं अगर एक फालतू से कर लिया तो यहाँ पाँच पूरी बनती नहीं है, मान लिया पाँच पूछी लेकिन पाँच पूरी बनती नहीं है। तो ऐसे केस में हम क्या करते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि आप छः से मल्टीप्लाई छः से पाँच पूछ रखी है तो छः से ही करनी है, आप सात से मल्टीप्लाई सात से डिवाइड कर लो, आठ से मल्टीप्लाई आठ से डिवाइड कर लो, ठीक है, और बीच में बीच के आपने सेलेक्ट पाँच पूछ रखी है पाँच ही करके दे दो अगले को। मान लिया आपने यहाँ पर थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव, इसको आपने सात से मल्टीप्लाई सात से डिवाइड कर दिया ऐसे, तो सात तीन इक्कीस और सात पाँच पैंतीस, सात सौ के अट्ठाईस और सात पाँच पैंतीस, ये हो गया। तो अब देखो अब बाईस बटे पैंतीस, तेईस बटे पैंतीस, इस तरह से करके हमें सत्ताईस बटे पैंतीस तक ये मिलेगी। हम अब हमें छः संख्याएँ, कुछ ही पाँच है तो इनमें से कोई पाँच बता दो, ठीक है, तो आंसर ये भी हो सकता है। ओके, तो इस तरह से आप क्या है कि कुछ ज़्यादा भी यहाँ पर संख्याएं लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन जब आपसे पाँच पूछी हो तो ये वाला तरीका बेस्ट है, अगर ये भी कर देते हो तो गलत नहीं है। क्लियर। अब आगे देखिए इस एक्सरसाइज का लास्ट सम है, बिल्कुल सिंपल, हमारे शुरू वाले कंसेप्ट पे आ गया। प्रत्येक प्राकृत संख्या पूर्ण संख्या है। प्राकृत संख्या बिना सोचे समझे नहीं भाई, बिल्कुल हमने लिखना है। One two three four five प्राकृत होगी, नेचुरल नंबर हो गया ना। अब होल नंबर या पूर्ण संख्या डब्लू, ये है zero one two three four five.
क्या हर एक नेचुरल नंबर होल नंबर है? हर एक नेचुरल नंबर होल नंबर में भाई अटेंडेंस बोलो one two three four five, सारे प्रेजेंट सर, सारे प्रेजेंट सर, तो ये भी यस। ठीक, तो ये कथन क्या हो जाएगा? सत्य हो जाएगा। क्योंकि क्योंकि जवाब क्या लिखो, क्योंकि पूर्ण संख्याओं का समूह प्राकृत संख्याओं में शून्य मिलाने से प्राप्त होता है। Collection of whole number is obtained by including zero to natural numbers या कलेक्शन ऑफ नेचुरल नंबर्स। ठीक, next, every integer is a whole number. अब एवरी इंटीजर, इंटीजर लिख दो भाई, पूर्ण पूर्णांक लिखो, minus three minus two minus one zero one two. ठीक, और वोल नंबर, वोल नंबर चलो मैं अपना अलग लिख लेता हूँ, पहले वाले के साथ जो है पंगे नहीं लेने मैंने। ठीक है, ये लिख दिया। अब देखो क्वेश्चन क्या कहता है, every integer is a whole number, कि सारे के सारे इंटीजर होल नंबर में, सारे के सारे इंटीजर देखो zero percent, one percent, two percent, three percent, सारे परसेंट, लेकिन इधर वालों का क्या भाई, एब्सेंट सर, एब्सेंट सर, तो असत्य। ठीक, इसका मतलब सभी इंटीजर्स होल नंबर नहीं हो सकते, क्योंकि अब देखो असत्य बात है ना, असत्य के लिए तो मैंने बताया एक ही एग्जाम्पल देना है। मैं कहूँगा कि माइनस टू पूर्णांक है लेकिन पूर्ण संख्या नहीं है, संख्या नहीं है, असत्य क्योंकि। ठीक, इंग्लिश में लिखे तो false as minus two is an integer but not a whole number. ठीक, अब last, every rational number is a whole number. ये तो बिल्कुल ही गलत बात है, जब इंटीजर ही होल नंबर नहीं है तो रेशनल नंबर कहाँ से हो जाएगा? ठीक है, क्योंकि रेशनल नंबर में तो क्या है कि आपके इस तरह से डिवाइड वाली संख्याएं आती है, टू बाई फाइव आ गया, माइनस थ्री बाई एट आ गया। ठीक है, अब ये रेशनल नंबर तो है, परिमेय संख्या तो है, लेकिन पूर्ण संख्या नहीं है। तो इसका भी आप क्या लिखोगे, असत्य और कॉमा लगा के क्योंकि, उदाहरण दो, माइनस तीन बटे आठ परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है लेकिन पूर्ण संख्या नहीं है, पूर्ण संख्या नहीं है। ठीक, तो इंग्लिश में लिखें तो false because minus three by eight is a rational number but not a whole number. तो बेटा आपको कंसेप्ट समझ आना चाहिए, मेन तो यही है, बाकी लिखने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक, तो अभी मैं आपके लिए नोट्स जो है इसी डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। ठीक है, और कल आप लोगों ने क्या करना है, एक अपना क्लास का रजिस्टर लगाना है, एक कॉपी लगानी है, जो आपकी लास्ट ईयर की जो रफ कॉपीज बची पड़ी हो ना वही लगा लेना, कोई नई कॉपी लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको। ठीक है, कॉपी अलग लगाना आपने। ठीक है, और डेली की डेली उसमें काम करना है, और मुझे सिर्फ आपकी तरफ से ईमानदारी से रिपोर्ट आनी चाहिए, सर मैंने कल का काम कर लिया है। ठीक है, तो अभी आपका कोई सुझाव हो, आप कुछ पूछना चाहते हो तो जो है आप बोल दीजिए, मेरा ध्यान अभी आपके कमेंट्स पे है। ठीक है, क्योंकि आज का लेक्चर हमारा ख़त्म हो चुका है और कल हम आठ बजे फिर मिलेंगे, एक्सरसाइज वन पॉइंट टू के सम को सोल्व करेंगे। और उससे पहले जो बेसिक दिया हुआ है, बेसिक को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैं बच्चों को करवाता ही बेसिक को ज़्यादा हूँ, क्योंकि जो बच्चा बेसिक समझ गया उसके लिए मैथ मुश्किल नहीं है। ठीक है, तो अभी जो बच्चे कुछ पूछना चाहते हैं मैं आपका अभी जवाब दूंगा, दो मिनट आपके कमेंट्स की वेट कर रहा हूँ। ठीक है, और एक काम आप लोगों ने ज़रूर करना है कि अपने क्लास के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन तक जो है अपनी क्लास ज्वाइन ज़रूर करवानी है उन लोगों को। ठीक है, क्योंकि नहीं तो आप किसी ऐप पे जाओगे या कोई पेड कोर्स ख़रीदोगे, उससे अच्छा है कि आप यहाँ पे फ्री में करो। ठीक है, आपके बहुत बढ़िया रिजल्ट आएंगे, don't worry. पाँच लाख चालीस हज़ार के लगभग स्टूडेंट जो है मेरे साथ जुड़ चुके हैं चैनल पे, और ये सभी आपकी लाइक करने की वजह से हैं। नारायणा अकेडमी कहते हैं कि मनोहर प्रकाशन का बुक नहीं पढ़ाते हैं। देखिए, मनोहर प्रकाशन भी ncert आधारित है। ठीक है, अगर आप ncert बुक कर लेते हैं तो आप मनोहर प्रकाशन के भी क्वेश्चन कर पाएंगे। और जैसे ही अपना ये ख़त्म होगा ना, तो हम एक ncert एग्जाम्पलर है। वास्तव में प्राइवेट बुक्स क्या होती हैं कि ncert, ncert exemplar और कुछ पिछले सालों के प्रश्न, ये मिला करके वो बनाई जाती है। ठीक है, तो क्योंकि अब नाइन्थ क्लास के स्टूडेंट प्राइमरी स्टेज में हैं, तो आपको ncert बुक ही करनी चाहिए।
तो जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक लाइक नहीं किया है एक बार लाइक कर दें, और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो सब्सक्राइब कर लें। और कल आठ बजे सभी स्टूडेंट्स तैयार रहेंगे। और आज क्लास में जुड़ने के लिए धन्यवाद। Have a nice day.